प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आइए अब हम देखते हैं आतिश फिशा। जब बैरूनी मगज़ के ठोस माए गैस मादे जब सतह ज़मीन के बाहर फेंके जाते हैं तो इस अमल को आतिश फिशानी अमल कहते हैं। राख, आबी बुखारात, मुख्तलिफ़ किस्म की ज़हरीली और आतिशी गैसेस, गर्म और पिघली हुई चट्टानों को सियाल मादा कहते हैं। इस सियाल को लावा भी कहा जाता है। आतिश फिशानी अमल के लिहाज से दो किस्में हैं, एक मरकज़ी आतिश फिशा और दूसरा है दरार दरार नुमा आतिश फिशा। आइए अब हम मरकज़ी आतिश फिशा इसके बारे में कुछ मालूमात हासिल करेंगे। आतिश फिशा के मरकज़ से गर्म सियाल यानी लावा नाली नुमा रास्ते से बाहर निकलता है तो इस लावे के निकलने को मरकज़ी आतिश फिशा कहते हैं। यह लावा नाली के अतराफ़ जमा हो जाता है, जिसके सबब मखरूती शक्ल का आतिश फिशा पहाड़ वजूद में आता है। मसलन जापान का फिजियामा पहाड़ और तंजानिया में किलीमंजारो पहाड़, इनको मरकज़ी आतिश फिशा पहाड़ भी कहते हैं। दूसरा है दरार नुमा आतिश फिशा। जब आतिश फिशा के मरकज़ से गर्म सियाल यानी लावा मुख्तलिफ़ दरारों के ज़रिए बाहर निकलता है तो इसे दरार नुमा आतिश फिशा कहते हैं। यह लावा दरारों के दोनों जानिब फैल जाता है, जिसकी वजह से आतिश फिशानी सतह मुर्तफ़ा वजूद में आती है। मसलन भारत में दक्कन की सतह मुर्तफ़ा। इस किस्म के स आतिश फिशा वजूद में आते हैं। आइए अब हम आतिश फिशा के असरात देखते हैं। आतिश फिशानी अमल से जानी व माली नुकसान होता है। बहर आज़म से आतिश फिशा की वजह से कभी कभी सुनामी लहरें तैयार होती है। आतिश फिशा से निकलने वाली धूल, धुआं, राख, गैस, आबी बुखारात वगैरह अज्जा देर तक फ़िज़ा में रहते हैं, जिसकी वजह से माहौल का तवाज़ुन बिगड़ जाता है। आतिश फिशा की राख की वजह से ज़मीन ज़रख़ेज़ हो जाती है। लावे की वजह से कई किस्म की मादनियात सतह ज़मीन पर दस्तयाब होती है।
आतिश फ़िशानी अमल की वजह से नई ज़मीन तैयार होती है या कोई जज़ीरा तबाह भी हो सकता है। मुर्दा आतिश फ़िशां के दहाने में बारिश का पानी जमा होकर झील वजूद में आती है।